नमस्कार, आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं अडानी स्टॉक के तीन ऐसे stocks, Adani transmission, Adani green, Adani total gas, जो कंटिन्यूअस लोअर सर्किट पे ट्रेड हो रहा है, मोर देन 70% करेक्ट होते हुए दिखा है। इंडिविजुअली इस तीनों स्टॉक्स को मैंने कभी इतना डीप एनालिसिस नहीं करा है, तो अगर आपने होल्ड करा ये तीनों स्टॉक तो श्योरली इस वीडियो को देखें। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि क्या ये 100 के नीचे भी जाते हुए दिखेगा या फिर यहाँ से रिवर्सल आएगी। वीडियो को आगे बढ़ाए इससे पहले I hope कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों तक शेयर करें। Traders Dream के जो डिस्क्रिप्शन में आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको TELEGRAM के लिंक मिलेंगे, जो कि बिल्कुल प्रीमियम TELEGRAM आपके लिए बिल्कुल फ्री है, और साथ में चाहे तो मार्केट साइंटिस्ट के वीडियो को विजिट करेंगे। यहाँ देखेंगे अडानी ट्रांसमिशन के एनालिसिस को, आप समझेंगे कि इसके मार्केट कैप में लगभग 70% से ज़्यादा की गिरावट आई है। लोग इस प्रकार के क्यूज खेल रहे हैं कि कौन सा ऐसा स्टॉक है जो 80% करेक्शन के बाद भी महंगा है। यहाँ देखेंगे इसके पी प्राइस अर्निंग रेशियो देखेंगे तो 74 के आसपास का है, जबकि आरओसी और आरओई देखेंगे तो ओनली 10 के आसपास का है। बुक वैल्यू 95 अभी भी देखेंगे तो बुक वैल्यू के लगभग 8 टाइम्स ट्रेड होते हुए दिख रहा है। ये तो रहा इसका शॉर्ट एनालिसिस। अगर देखेंगे market cap, dividend yield, ROC, ROE, और इसके साथ ही देखेंगे तो 4239 के हाई से स्टॉक 700 के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। ये मैं क्यों कहा आपको कि काफ़ी वैल्यू अभी भी जो है काफ़ी ओवर वैल्यूड दिख रहा है, क्योंकि जहां देखेंगे कुछ स्टॉक 10 के नीचे के पी पे ट्रेड हो रहा है, वहीं ये स्टॉक देखेंगे अडानी के दोनों स्टॉक 100 के आसपास के पी पे ट्रेड हो रहा था। जब इस प्रकार का निगेटिव सेंटीमेंट हो, हायर वैल्यूएशन हो, तो इस प्रकार के गिरावट तो एक्सपेक्टेड होते हैं। सबसे बड़ी कंसर्न जो रही है इस समय वो इसकी बोरिंग रही है। डेट टू इक्विटी देखिए, कंपनी के पास रिजर्व कितना है, 9000 करोड़ के आसपास का रिजर्व है, जबकि डेट कितना है, मोर देन 30,000 करोड़ के आसपास का डेट है। तो इस प्रकार के जब कंसर्न उठते हैं, इस प्रकार के जब न्यूज़ निगेटिव ट्रेंड होते हैं, तो बहुत ज़्यादा पैनिक होना स्वाभाविक है। हमने हमेशा से कहा ये तीनों स्टॉक में डेट टू इक्विटी रेशियो काफ़ी ज़्यादा है, जिसके कारण ये आपको झेलना पड़ सकता है। यहाँ देखेंगे पब्लिक लगभग नहीं के बराबर है, लेकिन ये एफ आई और डी आई के तरफ से भी सेलिंग मिला है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर पब्लिक तो बहुत कम है, फिर इतनी बड़ी गिरावट कैसे, मतलब 1-2% पब्लिक कैसे 80% गिरावट कर देगी। तो इसका मतलब यह है कि एफ आई और डी आई ने भी माल को हटाना शुरू कर दिया है। यहाँ टेक्निकली देखें तो एज पर टेक्निकली जो मुझे लगता है ये 370 350 तक के लोअर प्राइस भी दिख सकते हैं इन वर्स्ट सिनेरियो। ये जो दो मेजर सपोर्ट थे ये सपोर्ट ऑलरेडी ब्रेंच होते हुए दिखा है। अब देखेंगे अडानी ग्रीन। अडानी ग्रीन का पीई देखेंगे अभी भी 122 है, जबकि इसके आरओसी आरओई देखेंगे तो बहुत बेहतर नहीं है, ठीक ठाक ही है। बुक वैल्यू के कंपैरेटिवली देखेंगे तो लगभग 100 टाइम से ज़्यादा ट्रेड होते दिख रहा है। 3000 के प्राइस से 487 के प्राइस पे ट्रेड हो रहे हैं और अभी भी जैसा कि हमने कहा कि कंपेरेटिवली अपने पीयर से काफ़ी हाई वैल्यू पे ट्रेड हो रहा है। इसके डेट टू इक्विटी से पहले आप देखेंगे रिजर्व कितना है, ओनली 3751, डेट कितना है, मोर देन 50,000 करोड़। इस प्रकार के बैलेंस शीट में अगर नेगेटिव न्यूज़ ट्रेंड हो तो इस प्रकार के पैनिक तो स्वाभाविक है ही। यहाँ देखेंगे लायबिलिटी कंपनी का कितना है और एसेट्स देखेंगे कितना है, one is to two assets और लायबिलिटी देखने को मिली है, जिसके कारण ये पैनिक रहा। इसमें तो पब्लिक की होल्डिंग भी ठीक ठाक है, इसीलिए ऐसे स्टॉक्स में गिरावट काफ़ी ज़्यादा दिखते हैं। और यहाँ देखेंगे कि ये स्टॉक 3000 से 486 पे गिरते हुए दिखा है और अभी भी इस प्रकार से गिरते रहा तो इस स्टॉक में 300 320 के लेवल पे ही लोअर सर्किट खुलते दिखेगा। इसके साथ देखेंगे Adani total gas. Adani total gas में आप देखेंगे बुक वैल्यू कितना है, ओनली 24, जबकि स्टॉक मोर देन 750 के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। यहाँ देखेंगे कंपनी रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ओवर कैपिटल एम्प्लॉयड तो बढ़िया जनरेट कर रही है, लेकिन जो वैल्यूएशन है इसका भी वैल्यूएशन इसके कंपैरेटिवली काफ़ी हाई है, 165 का वैल्यूएशन, यानी ओवर प्रीमियम पे ट्रेड होते दिख रहा है। इस कंपनी के अगर फंडामेंटल को देखें तो इसका फंडामेंटल थोड़ा बहुत ठीक लग रहा है। अदानी टोटल गैस में देखेंगे तो आप पाएंगे कि जो रिजर्व है वो डेट से ज़्यादा है, यानी इसमें बहुत ज़्यादा कंसर्न कंपैरेटिवली अडानी ग्रीन और अडानी ग्रीन के बदले और अडानी ट्रांसमिशन के बदले ज़्यादा कंसर्न नहीं होना चाहिए। इसके साथ ही अगर एसेट्स और लायबिलिटी देखेंगे तो यहाँ फिर कंसर्न बनते हुए दिखता है। अपने एसेट्स के कंपैरेटिवली कंपनी ने लायबिलिटी काफ़ी ज़्यादा ले लिया है, जिसके कारण इस प्रकार के न्यूज़ ट्रेंड होते हुए दिखे हैं। यहाँ भी देखेंगे पब्लिक नहीं के बराबर है, लेकिन जो न्यूज़ ट्रेंड हो रहा है कि एफआई और डीआई ने भी माल को बेचने शुरू करें, जिसके कारण ये स्टॉक 4000 से 750 पे ट्रेड होते हुए दिखा है। इन वर्स्ट सिनेरियो ये स्टॉक 350 और 80 तक के लेवल्स भी टच कर सकते हैं। बहुत सारे लोग ऑलरेडी जो बायर हैं वो पैनिक सेलिंग नहीं करेंगे। इसका मतलब ये नहीं कि इस समय फ्रेश बाइंग करना चाहिए, बिल्कुल होल्ड करें, फ्रेश बाइंग करने से बचना चाहिए। तब तक बाइंग नहीं करेंगे जब तक three to five days stock trade होना शुरू नहीं हो जाए।